तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज Objective Question का सीरीज चल रहा है ना, उसका पार्ट ट्वेल्व है, जिसमें हम लोग बारहवें चैप्टर के सारे Objective Question को कंप्लीट करने वाले हैं। तो हर एक Objective Question को आप लोग को ध्यान से देखना है, अपने हिसाब से सबसे पहले आप लोग आंसर दीजिएगा और लास्ट में आप अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कितना Objective Question सही कर पाए अपने हिसाब से। और फिर मैं आप लोगों को सभी Objective Question का तो सही आंसर बताऊंगी ही, तो उसका सही आंसर याद करते चलना है उसी के साथ, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए चैप्टर का नाम ऑलरेडी लिखा हुआ है गुफ्तगू, जो कि एक नज़्म है। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि तंज़ कैसा जाम छलकाता है। ऑप्शन ए में है दुश्मनी का जाम, बी में है इश्क का जाम, सी में है जहर का जाम और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, जहर का जाम। तंज जहर का जाम छलकाता है। Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि गुफ्तगू नज़्म किस शायर की लिखी हुई है, यानी कि गुफ्तगू नज़्म के शायर कौन है, इस चैप्टर के राइटर कौन है। ऑप्शन ए में है अकबर इलाहाबादी, बी में है मीर अमन दहलवी, सी में है मिर्ज़ा गालिब और डी में है अली सरदार जाफरी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Ali Sardar Jafri. ठीक, आगे बढ़ते हैं तीसरे सवाल की तरफ। तीसरा सवाल है कि तारों भरी रात किस तरह चलती है। ए में है बस्ती नहीं, बस्ती नहीं, हंसती हुई। यहाँ पर गलत टाइप हो गया है। ए में क्या रहेगा? हंसती हुई। एक मिनट रुक जाइए, मैं लिख देती हूँ हंसती हुई, ऐसे हंसती हुई, ठीक है। बी में है गुनगुनाती हुई, सी में है रोती हुई और डी में है खामोश। तो तारों भरी रात है, ये मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब चैप्टर पढ़ा रही थी। तो तारों भरी रात जो है ना वो हंसती हुई चलती है, ठीक। तो option number A is your right answer. यहाँ पर गलती से बसती हुई लिखा गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर बस, बसती हुई नहीं बल्कि हंसती हुई होना चाहिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं। चार नंबर सवाल है कि अली सरदार जाफरी की पैदाइश कहाँ हुई, कहाँ उनका जन्म हुआ जी। तो ऑप्शन ए में है पंजाब, बी में है राजस्थान, सी में है वज़ीर कोट और डी में है उत्तर प्रदेश। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, सही option option number D, Uttar Pradesh में, यूपी में अली सरदार जाफरी की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर फाइव है कि अली सरदार जाफरी के अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है। अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी की किताब का नाम आप लोगों को बताना है जो कि अली सरदार जाफरी का लिखा हुआ हो। तो देखिए ऑप्शन ए में है नंगी दोपहर का सिपाही, बी में है मंजिल, सी में है नई दुनिया को सलाम और डी में है पत्थर की दीवार। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही आंसर आप लोग बताइए फटाफट। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मंजिल। मंजिल नाम का कहानी का किताब अली सरदार जाफरी द्वारा लिखा गया है। तो option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
गुफ्तगू नज़्म को शायर ने किसके नाम किया है? मतलब ये गुफ्तगू नाम का ये जो नज़्म है कविता, इस चैप्टर को, इस चैप्टर के जो राइटर हैं, शायर हैं, मतलब इस नज़्म के जो शायर हैं, लिखने वाले हैं, वो किस चीज़ के ऊपर, मतलब ये नज़्म किसके लिए लिखे हैं, किसके नाम किया है, मतलब ये जो गुफ्तगू नाम का ये कविता है ये किस चीज़ के ऊपर लिखा गया है। तो देखिए ऑप्शन ए में है हिंदू पाक की दोस्ती के नाम, बी में है हिंदू व पाक के दुश्मनी का नाम, हिंदू व पाक यानी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान। तो ऑप्शन ए में है हिंदुस्तान पाकिस्तान के दोस्ती के नाम, बी में है हिंदुस्तान पाकिस्तान के दुश्मनी के नाम, सी में हिंदू हिंद व ईरान के दोस्ती के नाम और डी में क्या है हिंद व अफ़गानिस्तान के दोस्ती के नाम। तो इसका आंसर आप लोगों को मालूम हो जाएगा, आप लोगों को पता होगा ऑलरेडी कि इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, हिंदू पाक के दोस्ती के नाम गुफ्तगू नाम का नज़्म लिखे हैं इस चैप्टर के राइटर, यानी कि गुफ्तगू नज़्म के शायर कौन है लिखने वाले, वो है अली सरदार जाफ़री। तो अली सरदार जाफ़री जो है ना गुफ्तगू नज़्म हिंदुस्तान पाकिस्तान के दोस्ती के नाम लिखे थे। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर सवाल है कि शाम में, शाम में मुलाकात, एक मिनट, शाम में नहीं होगा, शाम में मुलाकात, यहाँ पर में नहीं रहेगा, शाम शाम मुलाकात कब तक चलेगी? तो ये भी आप लोगों को मालूम होगा, शाम मुलाकात शाम से सुबह तक चलेगी। भाई शाम को मुलाकात हुई है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच, ऐसा चैप्टर में बताया जा रहा है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच क्या हो, शाम में मुलाकात हो, यानी कि शाम को मुलाकात हो और ये मुलाकात जो है ना सुबह तक चलती रहे। तो option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, आठ नंबर सवाल है किसके चटकने की सदा आती है? तो गुंचों की चटकने की सदा आती है, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो option number C is right answer. जब मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी ये हर एक चीज़ आप लोग जानते हैं अगर पढ़े हैं तो। सवाल नंबर नाइन है कि अल्फाज के हाथों में क्या है? ऑप्शन ए में है सौगात, बी में है जहर के जाम, सी में है लग्जिश और डी में है संग दुश्नाम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संग दुश्नाम। अल्फाज के हाथों में क्या है? संग दुश्नाम है, यानी कि गाली के पत्थर है जो कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के ऊपर फेंकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर दस कि किस तोहफ़ा और सौगात की बात इस नज़्म में की जा रही है? किस तोहफ़ा और सौगात की बात गुफ्तगू नाम के नज़्म में की जा रही है, यही आप लोगों को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है मुलाकात, बी में है नफ़रत, सी में है दर्द और प्यार और डी में है दुश्नाम। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दर्द और प्यार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन की गुफ्तगू नज़्म की हैयत क्या है? मतलब ये गुफ्तगू नाम का जो नज़्म है ये किस टाइप का है? ऑप्शन ए में है पाबंद, क्या ये एक पाबंद नज़्म है? बी में है आज़ाद, क्या ये एक आज़ाद नज़्म है? सी में है तनकीद, क्या ये एक तनकीदी नज़्म है? और डी में है कोई नहीं। यही आप लोगों को बताना है। तो बताइए फटाफट इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गुफ्तगू नाम, नाम का ये जो नज़्म है ना, ये एक आज़ाद नज़्म है। Option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि तर्श अब्रुए खमदार से आप क्या समझते हैं? ऑप्शन ए में है तलाश करना, बी में है तीखी नज़रें, सी में है लड़खड़ाहट और डी में है पाँव में जंजीर पहनना। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीखी नज़रें। ठीक है, तर्श अब्रू खमदार का मतलब होता है तीखी नज़रें। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टीन क्या है कि अली सरदार जाफरी की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है उनतीस नवंबर, ये जो है ना उनतीस इधर आ जाएगा, ट्वेंटी नाइन नवंबर उन्नीस सौ तेरह। बी में है बारह फरवरी, बारह फरवरी उन्नीस सौ तेरह और सी में है सत्रह नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़तीस और डी में है पच्चीस मार्च उन्नीस सौ तिरालीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तेरह। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर फोर्टीन की तरक्की पसंद तहरीक के इब्तदाई मेमारों में किन्हें शुमार किया जाता है? तो वो अली सरदार जाफरी को शुमार किया जाता है, शामिल किया जाता है। तो option number D is right answer. आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर फिफ्टीन की तरफ। सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से कौन अली सरदार जाफरी का रिसाला है? ये आप लोगों को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें अली सरदार जाफरी का रिसाला यानी कि पत्रिका है। तो देखिए ऑप्शन ए में है अफ़क, बी में है खलक, सी में है अल हलाल और डी में है गुफ्तगू। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुफ्तगू। गुफ्तगू जो है ना वो अली सरदार जाफरी का रिसाला यानी कि पत्रिका है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सिक्सटीन कि अली सरदार जाफरी का ताल्लुक़ किस तहरीक से रहा? वो था तरक्की पसंद तहरीक। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो इसको वी वी आई करके याद कर लीजिए। ठीक है, तरक्की पसंद तहरीक का से ताल्लुक़ रहता है अली सरदार जाफरी का। Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सेवनटीन कि दर्ज ज़ैल में से कौन अली सरदार जाफरी का शेरी मजमुआ नहीं है? यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें अली सरदार जाफरी का लिखा हुआ शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी की किताब नहीं है। तो ऑप्शन ए में है खून की लकीर, बी में है पत्थर की दीवार, सी में है मंजिल और डी में है एक ख्वाब और। तो बताइए ये चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें अली सरदार जाफरी का लिखा हुआ शायरी का किताब नहीं है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर कितना? ऑप्शन नंबर सी मंजिल। ये शायरी का किताब नहीं है। बाकी पत्थर की दीवार, खून की लकीर और एक ख्वाब और, ये तीनों जो है ना अली सरदार जाफरी का शेरी मजमुआ यानी कि शायरी का किताब है। बाकी मंजिल ये एक अफसानवी मजमुआ है। तो option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर एटीन की दर्ज ज़ैल में से कौन अली सरदार जाफरी का तवील नज़्म है?
यानी कि तवील नज़्म मैं आप लोगों को बताई हूँ, तवील नज़्म यानी कि बहुत ही लंबे कविते को कहते हैं हम लोग तवील नज़्म, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप लोग को बताना है कि कौन तवील नज़्म है। ऑप्शन ए में है एशिया जाग उठा, बी में है नई दुनिया को सलाम, सी में है ए और बी दोनों यानी कि एशिया जाग उठा और नई दुनिया को सलाम ये दोनों, और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन आप लोगों को मालूम हो जाएगा option number C, A and B दोनों, एशिया जाग उठा और नई दुनिया को सलाम, ये दोनों जो है ना तवील नज़्म है अली सरदार जाफरी का लिखा हुआ।
तो ये था चैप्टर नंबर 12 का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मज़ा आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें और चारों तरफ शेयर कर दे, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।